अलो खुणुरेंद जय भले संकर की साथू संत है क्या भागवार के घर से थोड़ी सी विक्षा मिलेगी सबसे बहले तो आपकी ये बेटी आपको प्रणाम करती है साथू मात्मा सिकार हो कहिए मैं आपकी क्या सिवा कर सकती हूं सादू संत हैं कैई रोज के भूके हैं हमें थोड़ी शी भिक्षा चाहिए और भोजन भी चाहिए तो ठीक हैं आप भाँ ठेरिये मैं आपके लिए भिक्षा और भोजन लेकर आती हूँ सुनिये मेरी बाद पईय लखी निरंजा निटेरी रया पईय लखी निरंजा निटेरी रया पियो भिक्षारी घाल भिक्कारी ने तो मेरी वाद भी सुन ली दिये आगे बड़ कैबिक्षा लेलो करी में तुमारी में पईय बड़ कैबिक्षा लेलो करी में तुमारी में पईय निरंजा निटेरी रया पियो भिक्षारी घाल भिक्कारी ने आगे बढ़ी कदि दिशा ले लो, परी बे तुम्हारी में आगे बढ़ी कदि शा ले लो, परी बे तुम्हारी में तेरी सत्ता हो तो भीक घाल दे आज़ी ए धनमाया से बिकशाले के त्यार कडी मने लमा हाथ भलाया से साधू का आना निशेद बताया हो साधू का आना निशेद बताया पिटियां की चार दिवारी में कदम बाहर ना रख सकती पाधी देखा की लाचारी में लेकशाले बाहर ना रख सकती पाधी देखा की लाचारी में है तेभी कहिए साधू माता तुम तो कुट्या शेद बाहर ना रख सकती देखा की लाचारी में से बाहर नहीं आओगी और जब मैं कुट्टिया की तरह बढ़ता हूं अगनी उच्पन होती है लेकिन साधू महत्मा जी मैं इसी रेखा से बाहर नहीं आ सकती और बहार आका आपको भिक्षा भी नहीं दे सकती यह मेरी में कोई ऐसा वेसा मत जाने मैं दे के स्थाब चला जाओं लक्ष्मन दीवर की आग्यारे खाते बाहर ना जाओं इभू का सदितना जार्याते हो भूका सदितना जार्याते दोस्त लगे खल्यारी ने कहर ये साधू महत्मा आप ऐसे मेरे घर से खाली हाथ नहीं जा सकते हैं अच्छा मैं आपको इस कुटियां से बाहर निकलकर भिक्षा देती हो आओ शुनिये मेरी बाग मैं और बाहर निकलकर मैं बहर निकलकर ना जाने तुत कर द्याल儿 अपापी दूस्त चाड़ मुझे अपापी दूस्त चाड़ मुझे अपापी दूस्त राक्षस क्या तुझे चराजी भी श्रम नहीं आती एक अबला नारी पर इस तरह से पूरी नजर रखता है तुझे तो कहीं टूब के मर जाना चाहते हैं लेकिन मैं तुमसे कोई परोपकार कराना नहीं चाहती और आज यह परोपकार तरन लेना ही होगा मैं कहती हूं मुझे दूर रहे नहीं तो चलके फस्वह जाएगा दूर सिते यदो राजी-राजी इस रामर की पट्रानी-राणी बन जा इन सादू के साथ क्या रख्वा है है ए पापी रभन कौन हो जटायू जटायू महाराज मेरी इस पापी राक्षस्ती रक्षा कीजिए जटायू महाराज ये मुझे चबर्चस्ती उठा कर लेके जा रहा गए तुम्हारा क्या मतलब था तुम लाइन से आगे चली गई मेरे पास में हाथ पैर तो है केवल चोंच है करके देखता हूं का रवाई ये शीता माता को अकेला छोड़ करके एजटायू और मेरे रास्ते से दूर रावान ये जटायू जब हटेगा जब ये जटायू मर जाएगा और वस्ते जबस आएगा यूद्ध करेगा यूद्ध करूंगा ललेगा लड़ूंगा आता तु अर्ठ ये मारूंगा छोर ना मतिसे चिंते को बार देना तिल्कुल दिर माँ छोर नाइसे कुछ पापी रावान तूने मुझे मार दिया है लेकर यह पाप तेरे सिर पेचेड करके बोलेगा और एक दिन तेरा और तेरी लंका का सत्यानास हो जाएगा अगर तुम कहीं मेरी अवाज सुनते हो तो इस राक्सस से मेरी रक्षा कीजिए अरजा राम की बात करती है उस छोटे से राम की काल की पीट में बैठ के मनाता हूं यह हवा मेरे महर में जाड़ी लगाती है तो इस राम की क्या वकात है यह जो तेरा एहंकार है ना यह तेरा एहंकार तुझे लेके मरेगा तू मरेगा जरूर मरेगा तू क्यूं इस बन खड़ में दो कुपाव है मेरे साथ चाल बन राणी तू साथू हो के बने सवाजू तकता बीर बिरानी तू साथू हो के बने सवाजू रखमा मिर बिरानी तू मेल एक बती राता रामणी ओ एक बती राता रामणी चले तो यह मेल अकारी में हद जातुर मेरे तैमत ना चेड़ना पितारी ने करिकर लाव से मेरे प्यारे देवर लिक्षाण अगाई तुम मेरे आवाज शुनते हो तो इस रावन से मेरी रख्या कीजिये अवी से अच्छा फुरा कुछ भी नहीं दिखाए देओ आ है अगर तुम मेरी आवाज कहीं सुनते हो तो मेरे प्राण पति फेरी रक्षा कीजिए ए सिदे राम जो मेरे साथ तुझे देखेगा वापस लेड़ेगा और छोटे से राम की बात पहती है जिसकी कोई उकात नहीं है ये राजा रावण लंका धूस रामड का सामना कोई कर नहीं पाएगा सिदे या तो राजी राजी चान नहीं तो तरह ठाके भी ने दामा अब ये तो मेरे राम के बारे में जानता ही क्या है जब मेरे राम को खियारी एके दुखियारी ही कहे बाती रोते रोते माल्ती वाप्वा मैं ही हो गई पाफियों के पाफ जोटे दोगे हर हर गखिकिक हर हर गंदे के तुब से दूरे राजी राजी साथ चाल अरे राजी राजी साथ चाल रत तने उठा ले जाओं मैं प्राणी पती मेरी लाजी बचाओं रो रोके डख राओं मैं कर्मपाली को निरोग सकेगा हो कर्मपाली को निरोग सकेगा इस रामर बलकारीने कह जैसिंग वो तुक पावे जो छेड़ेगा परिनारी में कर्मपाली में परिन निरन्द में कड्री रहा दियों भिक्षारी धाले में तारी में आगेश मेरी मेरी तुम्हारी में